Good morning class 2. How are you all? I hope you all are fine and healthy. So class 2, please take out your Hindi literature book and come on page number 112 यानी 112 ठीक है क्लास टू हमने लास्ट क्लास में जो हमारा पार्ट है होली के रंग उसको कंप्लीट किया था। आज हम लाइव क्लास में जो दृश्य शब्दावली है ये मैं आपको पढ़ के बताऊँगी ठीक है। इसमें बस कुछ शब्द है जो हमें सिर्फ़ पढ़ने हैं ठीक है। और ये हमारा सोलर प्लैनेट का, यानी हमारे यहाँ पे कितने ग्रह होते हैं, उन सब के नाम है तो ये भी मैं आपसे लाइव क्लास में डिस्कस करूँगी। चलो, अभी हम देखेंगे कहानी फलों की, और इसका जो सोलर प्लैनेट का है, इसका मैं वीडियो शेयर करूँगी कि सोलर प्लैनेट कैसे वर्क करता है, ये मैं आपको एक्स्ट्रा में, ठीक है एज ए स्टोरी शेयर करूँगी, ये मेरे चैनल पे रहेगा तो आप उसको देखना, ओके, ठीक है, उसके बाद क्लास टू, अभी हम कहानी फलों की, ठीक है, इसमें जो कहानी है वो फलों की कहानी है, यानी जो एक पेड़ है वो एक बच्चे को खूब सारे फलों के बारे में बताता है। तो वो क्या कहानी है, चलो पहले हम कहानी देखते हैं और लाइव क्लास में इसकी हम रीडिंग करेंगे, ठीक है। तो आज मैं आपको एक नई कहानी सुनाने जा रही हूँ जिसका नाम है कहानी फलों की। तो आप डेट और डे लगा देना, सोमवार सी डब्ल्यू, और आज क्या है थर्टी फ़र्स्ट ऑफ़ जनवरी, यानी जनवरी जो महीना है उसका आखिरी दिन, ठीक है। इसके बाद फेब्रुअरी स्टार्ट हो जाएगा, ओके। सो चलो स्टार्ट करते हैं कहानी फलों की।
फलों के। एक दिन अशोक आमों के बाग में गया। वहाँ पेड़ों पर बहुत से फल लगे हुए थे। एक पेड़ पर बहुत बड़ा आम लगा था। अशोक उसके पास खड़ा होकर ध्यान से देखने लगा। इतने में आम बोल पड़ा।
बालक, क्या तुम मेरी कहानी सुनोगे?
हाँ हाँ, अशोक ने कहा।
मैं आम हूँ, फलों का राजा। जब मेरे पेड़ पर बौर लगती है तो कोयल गाना गाने लगती है। मैं धनी, निर्धन, बड़े, बूढ़े सबका प्यारा फल हूँ। बच्चे तो मुझे बहुत ही पसंद करते हैं। विदेशों में भी सब मुझे बहुत चाहते हैं।
आम की बातें सुनकर अशोक ने कहा, प्यारे आम, तुम मुझे सभी फलों के बारे में बताओ। यह सुनकर आम कहने लगा,
सबसे छोटे फल हैं बेर। ये पेड़ों पर भी लगते हैं और झाड़ियों पर भी। ऋषि मुनि इन्हें चाव से खाते थे। तुमने सांवले जामुन तो देखे होंगे। खट्टे, मीठे, कितने अच्छे लगते हैं। वर्षा ऋतु में पेड़ों पर इनकी बहार छा जाती है। बेल भी एक फल है।
जिसे विल्ब भी कहते हैं। इसका गूदा भी मीठा होता है। लोग इसका शरबत भी बनाते हैं। अनार खट्टे भी होते हैं और मीठे भी। खट्टे अनार दाड़ू भी कहलाते हैं। इन्हीं के दानों का अनार दाना होता है, जिसे चटनी में डाला जाता है। बिल्कुल मीठा अनार बेदाना कहलाता है। कंधारी अनार ऊपर से लाल सुर्ख होता है। इसके दाने भी लाल सुर्ख होते हैं।
अशोक ध्यान से सुन रहा था। आम आगे बोला।
केला भी सबका प्रिय फल है। ये भारत के कोने-कोने में पाया जाता है। शरीफा भी मीठा फल है। इसमें बीजों के चारों ओर मीठा गूदा होता है। अनानास के सिर पर मुकुट होता है। ये बड़ा रसीला होता है। लोग इसका रस पीते हैं। इसका मुरब्बा भी बनाया जाता है। तुमने अंजीर खाई है कभी?
आम ने अशोक से पूछा।
हाँ।
अशोक बोला।
ये ताजी तो मीठी होती ही है, सूखी उससे भी मीठी होती हैं।
आम ने कहा।
कटहल की भाजी भी तुमने खाई होगी।
मुझे बहुत पसंद है।
अशोक ने कहा।
दक्षिण में पका कटहल खूब खाया जाता है। ये बहुत मीठा होता है। कहीं-कहीं इतना बड़ा फल होता है कि 25-30 लोगों का पेट भर जाए।
आम ने कहा।
क्या?
आश्चर्य से अशोक बोला।
इनके अलावा और कौन-कौन से फल हैं?
अशोक ने पूछा।
मीठे शहतूत, खट्टे फालसे, पीली खिरनी, ये फल भी बच्चे बहुत ही चाव से खाते हैं। खट्टे मीठे अमरूद स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होते हैं। हरी नाशपाती कड़े गूदे वाली होती है। मुलायम कश्मीरी नाशपाती बाबू गोशा कहलाती है। सेब के बारे में तो ये कहते हैं कि रोज एक सेब खाने से डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़ता। कश्मीरी सेब सबसे अच्छा माना जाता है। सेब की कई किस्में होती हैं। हरे अलूचे, पीले अलूचे, आलू बुखारे, नीली काली चेरी, विचित्र छिलके वाली लीची, ककड़ी, खरबूजा, तरबूज गर्मियों के फल हैं। संतरे, नारंगी, माल्टे, मौसमी, गलगल, नींबू, ये सब एक ही जाति के फल हैं।
वाह, रसीले संतरे तो मुझे बहुत ही पसंद हैं।
कहते हुए अशोक के मुँह में पानी आ गया। आम ने कहना जारी रखा।
चीकू देखने में मिट्टी का ढेला सा लगता है, परंतु यह खाने में मीठा होता है। और पपीते हरे हो तो शाक भाजी बना लो और पके हो तो मीठा फल खा लो। नारियल की गिरी बहुत स्वादिष्ट होती है। नारियल का पानी भी मीठा होता है। रस से भरे गोल अंगूर बड़े बड़े मोतियों जैसे होते हैं। खजूर भी मीठी होती है। हरी खजूरें, सूखी खजूरें, पिंड खजूरें, ईरानी खजूरें, कितनी ही किस्में हैं इनकी।
आम दादा, फलों की यह कहानी तो बड़ी मज़ेदार थी। मैं अपने दोस्तों को भी सुनाऊँगा।
अशोक चहक कर बोला।
उन्हें ये भी बताना कि ताजे फल रोज खाने से शरीर मज़बूत बनता है।
आम बोला।
अच्छा, अब मैं चलता हूँ।
कहते हुए अशोक ने आम से विदा ली।